बहुजन समाज पार्टी के प्रमुख mayawati के भतीजे आकाश आनंद पर हुई F I R. F I R होने का कारण हम आपको इस पूरी वीडियो में विस्तार से बताएंगे। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं Janhit Awaz। Sitapur में रैली करने के दौरान जब वो अपना भाषण दे रहे थे तो भाजपा पर सीधा वार करते हुए वो उनको आपत्तिजनक टिप्पणी करते तमाम चीजें बोलते हैं आकाश आनंद पे। उसके बाद इस पे F I R हो जाती है। हम आपको पूरा बता देते हैं कि रविवार को सीतापुर में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए भाजपा सरकार की तुलना कथित रूप से तालिबान से की थी। उन्होंने कहा, ये उत्तर प्रदेश सरकार बुलडोजर सरकार और देशद्रोहियों की सरकार है, जो पार्टी अपने युवाओं को भूखा छोड़ती है और अपने बुजुर्गों को गुलाम बनाती है, वह आतंकवादी सरकार है। अफगानिस्तान में तालिबान ऐसी सरकार चलाता है। उत्तर प्रदेश अपराध अभिलेख ब्यूरो की रिपोर्ट का हवाला देते हुए आनंद ने आरोप लगाया था कि भाजपा सरकार महिलाओं और बच्चों को सुरक्षा प्रदान करने में विफल रही है। इसके बाद इस आपत्तिजनक बयान के बाद मतलब वो भाजपा सरकार पर वार करते हुए सब चीजें बोल रहे हैं, इसके बाद उन पर F I R दर्ज हो जाती है। अब सवाल ये उठता है, अगर इस आपत्तिजनक टिप्पणी के बाद F I R अगर आकाश आनंद पर दर्ज हो सकती है तो क्या मोदी जी ने जब राजस्थान की चुनावी रैली में भाषण देते हुए कहा था, घुसपैठिया कहा था मुसलमानों को, मंगलसूत्र की बात करी थी, ये तमाम चीजें बोली थी और कहा था कि कांग्रेस पार्टी अगर आएगी तो संसाधनों पर पहला हक मुसलमान का है, सीधे तौर पर वो भी आपत्तिजनक टिप्पणी कर रहे थे, तो क्या मोदी सरकार पे F I R होना लागू नहीं होता है? क्या सिर्फ आकाश आनंद अगर ऐसी चीजें बोलते हैं अपनी भाषा में, अपनी पार्टी को मजबूत बनाने के लिए, भाजपा सरकार के जो जितने उन्होंने काम नहीं करे हैं, जिस तरीके से चीजें गिनवा रहे हैं कि महिलाओं के साथ कितना अत्याचार हुआ है, युवाओं को रोजगार नहीं मिला है, महंगाई चरम सीमा पर है, ये तमाम चीजें बोलते हुए वो भाजपा सरकार को बोल रहे हैं, उसके बाद इस पे F I R हो जाती है। लेकिन उसके बाद अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो अगर मोदी सरकार, मतलब मोदी अपनी राजस्थान में चुनावी रैली के दौरान जब ये सब चीजें बोलते हैं तो उनके ऊपर कोई F I R या कोई एक्शन नहीं लिया जाता है। मतलब इस तरीके से मुसलमानों को टारगेट बना के जिस तरीके से दस साल से अपनी सत्ता चला रहे हैं, हर बार मुसलमानों को टारगेट बनाते हैं और इस बार तो हद ये हो गई कि उन्होंने सीधे तौर पर जिक्र करते हुए घुसपैठिया बोल दिया है और सीधे तौर पर मुसलमानों पे वार किया है। और इसके बाद अगर हम जगह-जगह जाते हैं और ये चीज़ अगर मुसलमानों से पूछते हैं कि आप लोगों को भाजपा सरकार द्वारा जो है घुसपैठिया बोला गया, तो मुसलमान जो है वो इतने दबे हुए हैं, इतने डरे हुए हैं कि इसके बाद भी वो अपनी आवाज़ तक नहीं उठाना चाहते हैं। वो कहते हैं कि जो बोला है ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन क्योंकि भाजपा सरकार से उनको इतना डर है कि अगर हम कुछ भी बोलेंगे तो हमारे ऊपर F I R दर्ज हो जाएगी। अगर कानून है, संविधान है, सबके लिए एक बराबर है, अगर आकाश आनंद पर F I R हो सकती है तो भाजपा सरकार द्वारा, भाजपा के नेता द्वारा जो आपत्तिजनक टिप्पणी की जाती है तो उन पे F I R क्यों नहीं दर्ज होती है? इस पे तमाम लोग जो है एक्स पे अपनी प्रतिक्रियाएं देते हुए लिख रहे हैं। इस पे जर्नो मिरर लिखता है कि bsp नेता आकाश आनंद ने बीजेपी पर किया जोरदार हमला, बोले भाजपा की सरकार आतंकवादियों की सरकार है। इस पे न्यूज 18 लिखता है कि बीएसपी नेता आकाश आनंद पर मुकदमा दर्ज, भड़काऊ बयानबाजी पर मुकदमा दर्ज, सीतापुर बीएसपी जिला अध्यक्ष पर भी F I R. नेशनल मीडिया जो है वो सीधे तौर पर जो है बीएसपी के नेता जो बहुजन समाज से आते हैं, किस तरीके से उनको जो उनकी चीज़ें हैं, उनके भड़काऊ बयान को किस तरीके से दिखा रहे हैं कि F I R दर्ज हो गई है, उन पे जो भड़काऊ बयान दिया है। लेकिन वहीं मोदी सरकार जो है, मोदी जो है इस तरीके के बयानबाजी करते हैं तो उस पर कोई F I R दर्ज क्यों नहीं करवाते हैं। इस पर जावेद आलम लिखते हैं कि भाजपा की सरकार बुलडोजर की सरकार नहीं, आतंकवादियों की सरकार है। आकाश आनंद जी, बसपा नेता आकाश आनंद आकाश बीएसपी के इस स्पीच पर सीतापुर में F I R दर्ज। क्या आपको लगता है इस स्पीच में कुछ गलत है? अगर इस स्पीच में कुछ गलत है, अगर आकाश आनंद पर F I R हो सकती है, तो क्या जो भाजपा के नेता इस तरह की विवादित टिप्पणी देते हैं कि 400 पार ले आते हैं तो हम संविधान बदल देंगे, इस तरह की तमाम चीजें देखने को मिलती हैं कि हम संविधान बदल देंगे, इलेक्शन ही नहीं होने देंगे अगर हम भाजपा सरकार आ जाती है। किसी तौर पर देख रहे हैं लोग कि अगर भाजपा सरकार आ जाती है तो इलेक्शन ही नहीं होंगे। तो आपने देखा होगा कि लोग जो हैं भाजपा पे वार करते हुए बोलते हैं कि किस तरीके से इलेक्शन नहीं होने देंगे, संविधान बदल देंगे। वहीं आप हाल ही का जो पहले चरण में चुनाव हुए हैं उसमें भाजपा का नेता जो है वो पहले ही चुन लिया गया है। ये हम बात कर रहे हैं गुजरात के सूरत लोकसभा सीट की, जहां पे लोग जो है मत देने ही नहीं गए, उनसे सोचिए उन, उनसे मत देने का अधिकार ही छीन लिया गया और उनके मत दिए बिना यानी वोट डाले बिना ही जो है भाजपा का नेता, भाजपा का सांसद जो बन जाता है पहले चरण में ही। मतलब 4 जून को जो है रिजल्ट आने वाला है, 4 जून को रिजल्ट आएगा, लेकिन पहले चरण में हमें देखने को मिलता है कि किस तरीके से संविधान की हत्या हो रही है, मत देने का लोगों से अधिकार छीना जा रहा है और किस तरीके से जो कांग्रेस के जो लोग हैं, कांग्रेस के जो प्रत्याशी, उनका नामांकन रद्द कर दिया गया और जो बचे कुछ लोग थे उन्होंने अपना नामांकन वापस ले लिया गया और इसकी कोई वजह नहीं बताई गई है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि पहले चरण में ही भाजपा का सांसद चुन लिया गया, तो सीधे तौर पर देखा जा सकता है कि किस तरीके से लोकतंत्र की हत्या हो रही है, संविधान की हत्या हो रही है। और उसके बाद अगर हम बात करें आकाश आनंद की, तो अगर उनकी इस विवादित टिप्पणी को, आपत्तिजनक टिप्पणी पे F I R हो सकती है, तो मैं फिर यही बोलूंगी कि जिससे भाजपा के नेता जो विवादित टिप्पणी करते हैं उस पर F I R क्यों नहीं हो सकती। इस पे एक और यूजर लिखता है अबरार अहमद पोस्ट करके एक्स पे कि संसद में एक सांसद को जब बीजेपी का सांसद रमेश बिधूड़ी ने आतंकवादी बोले तो ठीक, लेकिन आकाश आनंद ने बीजेपी के आतंकवादियों को आतंकवादी बोल दिया तो मुकदमा दर्ज हो गया। मतलब वो सीधे तौर पर ये बोल रहे हैं कि अगर जो है रमेश बिधूड़ी संसद में आतंकवादी बोले किसी जने को तो वो ठीक है, लेकिन अगर आकाश आनंद ने आतंकवादी बोल दिया तो उन पर सीधे तौर पर F I R दर्ज की जाएगी। क्या यही न्याय है, क्या यही कानून है जो सिर्फ एक ही लोगों पे लागू होता है, जो कि विपक्ष पे लागू होता है, लेकिन अगर पक्ष के नेता जो सत्ता में बैठी सरकार है अगर वो बोले, जो भाजपा में शामिल नेता है उनके ऊपर F I R दर्ज नहीं की जाएगी। यूपी तक लिखता है कि आकाश आनंद ने भाजपा को गद्दार और वोट के नाम पर जूता निकालकर मारने की बात कही तो बीजेपी के प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी ने किया पलटवार, कहा उनको इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। भारत समाचार लिखता है कि आकाश आनंद को बीजेपी पर यह टिप्पणी बहुत महंगी पड़ेगी। बीजेपी प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी ने बीएसपी नेता आकाश आनंद को चेतावनी दी है। आकाश आनंद ने आज चुनावी सभा में बीजेपी को काफी भला बुरा कहा था, ये आतंकवादियों की सरकार है, हैशटैग बीजेपी हैशटैग आकाश आनंद। मतलब आकाश आनंद के बयान के बाद अब जो है राकेश त्रिपाठी जो भाजपा के नेता हैं वो उनको बोल रहे हैं इनका उन्हें खामियाजा भुगतना पड़ेगा। अब क्या उनके ऊपर F I R करके उनको सीधे तौर पर टारगेट कर रहे हैं और किस तरीके से आप देखिए बहुजनों को जो है, जो बहुजनों की सरकार है, बहुजन समाज पार्टी यानी बीएसपी सरकार है, उनको किस तरीके से बोलने पर दबाया जा रहा है। मतलब अभी भी जो संविधान बने हुए इतना टाइम हो चुका है, जो बाबा साहब का संविधान है उसमें बहुजन दबते हुए दिख रहे हैं और ये जो सरकार है ये इन्हें दबाना चाह रही है कि बहुजन जो है वो बोल ही ना पाए, अपनी बात रख ही ना पाए। अगर अपनी बात रखेंगे या फिर बीजेपी पर वार करेंगे तो उनके ऊपर F I R दर्ज हो जाएगी। इस पे हिंदुस्तान लिखता है कि पहली बार लोकसभा के चुनाव में खुलकर प्रचार अभियान चला रहे mayawati के भतीजे और बसपा के राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद भी फंस गए हैं। पहले दिन से ही आकाश आनंद जनसभा में विरोधियों पर तीखे हमले बोल रहे हैं। जनसभा में बोलते हुए आकाश आनंद कई बार विवादित बयानबाजी कर जा रहे हैं। सीतापुर में आयोजित जनसभा में आकाश आनंद भाजपा को लेकर गलत बयानबाजी कर गए और बुरी तरह से फंस गए। इसके बाद प्रशासन ने आकाश आनंद समेत 35 लोगों के खिलाफ हिंसा भड़काने के मामले में केस दर्ज कर दिया है। मतलब आप सोचिए, उन्होंने सिर्फ उसको जो भाजपा सरकार को टारगेट करते हुए आपत्तिजनक टिप्पणी करी, लेकिन उन्होंने ये F I R इस चीज पर भी दर्ज करी है कि 35 लोगों पे हिंसा भड़काने पे F I R दर्ज की गई है। मतलब आकाश आनंद पे F I R दर्ज हुई है, लेकिन साथ ही साथ आरोप ये भी लग रहा है कि 35 लोगों में हिंसा भड़काई गई है, इस वजह से उनके ऊपर F I R दर्ज की गई है। इसमें आपकी क्या राय है, क्या आकाश आनंद ने ये बोल के सही किया? लेकिन अगर कानून एक बराबर है, अगर आकाश आनंद पे F I R हो सकती है तो मोदी पर क्यों नहीं और मोदी के नेताओं पर क्यों नहीं, क्योंकि वो भी तो आपत्तिजनक टिप्पणी करते हैं। आपकी क्या राय है, हमें प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।